नर्मदे हर साथियो ओम नमस्षिवाई मैं आपका अपना दोस्त जगदिस केवट क्राम बकावा से सिवम वास्तुकला सिवलिंग आर्ट में आपका हर्दिक हर्दिक स्वागत करता हूँ आज मैं आपके लिए देखो ओम वाला सिवलिंग लेके आया हूँ आप इसमें देख सकते हैं प्राकरतिक रूप से ओम बना हुआ है यसे दुरलब सिवलिंग कभी कभी हमें मा नर्मदा जी से प्राकरतिक रूप में मिल जाते हैं देखो इस सिवलिंग प्राकरतिक रूप से ओम बना हुआ है मैं दिखाता हूँ इसमें कितने अद्भुत तरीके से ओम की आकरती बनी हुई है आप देख सकते हो इसमें कितने सुन्दर तरीके से और यह सेवलिंग हमें प्लाकरतिक रूप से नर्मदाजी में से प्राप्त हुआ है इससे हमने थोड़ा सा चिकना किया है ताकि इसपे चमकाय घिसके इसको चिकना किया है इसपे साइनिंग के लिए बागी सिवलिंग तो तेड़ा ही है अभी भी लेकिन प्राकरतिक रूप से मिला हुआ सिवलिंग है इस पकार के सिवलिंग कभी-कभी मिलते हैं किसमस से मिलते हैं यह बहुत ही एनरजिस्ट सिवलिंग होता है इसमें बहुत ही सक्ति होती है भगवान सिव का मंत्र होता है ओम और वो इसके उपर प्राकरतिक रूप से बना हुआ है इस सिबलिंग में प्राकृतिक रूप से वोम बना हुआ है आप देख सकते हैं बहुती सुन्दर और अद्भूत सिबलिंग ओम नमस्षिवाय